वाहि गुर्जी का खाल सा वाहि गुर्जी की फते आजदी साखी है पांज पे आर्यांदी चोन दसमे पांच्छा शिरी गुरु कुविन सिंग जी महराज ने हिंदोस्तान दी मुर्दा हुई कौम बिच रोहानी शक्ती पर अले एक इलाही कौतक रचिया अनादपुर सही विखे 1699 में इसवी दी विसाखी वाले देन केई हजारां दी गिंदती विच संगता दा पारी दिवान सजया कीरतन उपरांथ गुरु सही जी ने पांच सिखा दे सीज़ दी मंग किती अबु उल्ला तरानी नादा मुसल्मान जो औरंग जेव दा जासू सी ओ गुरु गुरु गोविन सेंग जी महराज दरवार वे जासू सी करदा सी उसने अपनी रिपोर्ट जो औरंग जेव नुपे जी सी उस विच विसाखी दा अखी निठा हाल इस तरह ब्यान किता है जेज़ देन गुरु गोविन सेंग जी ने अनादपुर सहीव अमरेत त्यार किता दिवान वेच हाजरी पैंती तो चाली हजार सी मुगलां दे चार तक्ट संद दिल्ली आगरा लहौर अते कलानौर पर घुरु दे तक्ट दी शोबा निराली सी तक्ट मुगल बाशा दे तक्ट नु मात करदा सी उस दिन गुरु जी दाल लिबास चडँ जलाल अते तेज अचल्मा सी गुरु जी दरवार वेच आए अथे किरपान नू म्यान विचो कड नंगी करके फड़ वा आवाज बलंद किया मेनू एक सिर्दी लोड है बगैर देर सोच विचार अथे किसे हील हो जद दे दयाराम आहाजिर होया गुरु ने परे दरवार वेच इत्थे उखलोते सान सबना दे सामने एक वार किता अथे सिर्दाड नालों उजुधा हो गया दिवान वेच संसनी फैल गई अथे वोते आदमी अवाक रह गए गुरु जी ने फिर गर्जमी तकटमी अवाज विच किया मेनू होर सिर्दी लोड है चट तरम चांद उठ्या जग गुरु जी नू नमस्कार केती अथे गुरु जी दे इको वार ने इस दा सिर्दाड़तों वक कर दिता दिवान विच हल चली मच गई पाजड पै गई गुरु जी ने फिर बा आवाज पल्लांद एक होर सिर्मंग गया अते जके बाद दीगरे हिम्मत राय मोकम चंद अते सहे ब्राम इना पंजानू कतल कर देता सिर्दाड़ानाणों वकरे कर दिते कई आदमी गुरु जी दी माता कोल पहुंच गए अते सारी विध्या सुनाई गुरु जी ने उना पंजान दे सरीरा ते कप्ड़यानों चंगी तरह तो दिता पर्ष भी साफ कीता ते खूंदा कोई वी दाग कीते भी ना रहन देता दा सिर्द दूसरे दे ताड़ नाड़ अते सिर्द ते ताड़ रड़ा मिलाके दूसरे आदा ताड़ा नाड़ दूसरे सिर लाके पहर को वे चंगी तरह हिकमते अमली नाड़ स्योंदेते उना पंजान लाशां उते चिट्टे कपड़े पादेते या ते फिर एक पत्थर दा कुंदा मंगवा के उसुते लोहे दी एक कड़ाही जिसनू कुंदे नहीं सी लगे होए रख पाणी पा आबे हेयात बनोन लगबेया आबे हेयात त्यार हो चुका सी गुरू जीने उना लाशा तो पढ़दा चुक पैला दे आराम दे सिरा ने बैट मू खोल आबे हेयात उस्ते मू विच पादेता सिर दे वाला विच पाया ते सारे सिरीरुते शड़किया है ते आख या बोल वाहे गुर्जी का खाल साव वाह वाहे गुर्जी की फते बोलेया, परे दर्वार विच सक्ते दा आलम शा गया, हजारा इंसाना दे हुद्या होया भी कोई सा नहीं लेरेया सी, अधे दिवान विच बैठे आदमी गुरू दी करामात उते मुग्द होय, किसे जादू दे असरहेट की ले होय बैठे सन। इसे तरह उसे बाद जके बाद दीगरे बाकी दे उना चोहा नू भी आबे हयात पिला, उसे तरह वाला अधे सिरीर उते आबे हयात छिड़क बोल, वाहे गुर्जी का खाल सा वाहे गुर्जी की फते बुला उना नू भी मुड जिन्दा गर देता, गुरू उना नू मुड जिन्दा किते आदमी तंबू तो बाहरा के खलो गये ते गुरू ने बीरासन कर उना तो आप आबे हयात मंगया, उना ने पुछ या, तुसी इस अमोल वस्तु लई की दिता, गुरू जी ने आख्या, के मैं प्रण कर दा हां, के मैं अपना सर्बान सते होर सब कुछ कुर्पान कर दियांगा, उना पंजाने गुरू जी नू आपे हया दिता, उना पंजाने गुरू जी नू आपे हया दिता, गुरू जी दा नाम उस वक्त तो गुविंत राए तो गुविंत सिंग हो गया, उना पंजाने नाम नालवी सिंग जोड दिता, दिया सिंग, तरम सिंग हिम्मद सिंग मोकम सिंग अते साहिब सिंग रख देता अबू उलात रानी लिखता है मैं बहुत पश्टाया ते रोया उस्तों बाद उत्थों ही हजारा आदमिया ने वो आबे हयात बीता में थो ना रहा गया ते मैं भी अपने आपने आपने बड़ा तिरकारदा ते कृष्टायों दा होया उसे वक्त ही किसे मिकनाती सी कशिश अधीन चाट गुरू के चरना उते जाड़ेगा उस्तों आबे हया दिदात बंगी गुरू ने जड़ा जरूर मेरा पखंड ते दम जानदा सी बड़े प्यार नाड में नुठापड़ा दे आबे हयात प्या के म मेरा नाम अजमीर सिंग राख दिता इस तरह मेरे जन्मा जन्मा नतरा दे पाप कटे गए मैं गुरू जी दी फौज उच परती हो गया याते चंगी तरह चंगा वेच जुलम नाल दू बदू लड़ेया मैं उसे देन ही अपनी जिन्दगी दी अखेली रिपोर्ट औरंग जेबन उतारना किती के खबरदार जोंदे जागदे रबनार मत्हा नाला जुलम ना कमा आते जे मेरी सिफारश उते अमल ना कीता तक हांदान ते सलतनत तबाह हो जावेगी दुनिया दे तक ते उते नामो निशान मिट जावेगा अबू उल्ला तुरानी दी इस रिपोर् सारी संगते सामने लए अधे एक कौतक पड़दे विच नहीं रख्या एक दासर दूसरे देता नाल जोड़के इस सिद्ध कर दिता के मानस की जासब है एके बहचान वो अधे जात पात उच नीच अते वरन वांड़दे पे तो मानव तानू मुक्त कराया अर्शने विच नहीं सोगह नहीं जात आँ सकते के ऑूँच्स के अधे झाल मान ही के एक दसके में झाल